बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Dear students, VU Academy YouTube channel की जानिब से मैं हूं मोहम्मद फैसल शहजाद। आज हम CS two zero one introduction to programming का सेकंड लेक्चर जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे कि फर्स्ट लेक्चर में हमने कंटेंट को कवर किया था, सेम उसी पैटर्न पे आज हम सेकंड लेक्चर अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस लेक्चर के अंदर कौन कौन से टॉपिक्स दिए गए हैं। समरी में जैसा कि बताया गया है कि सॉफ्टवेयर कैटेगरीज़ का एक टॉपिक होगा हमारे पास, जिसकी दो फर्दर कैटेगरीज़ हम देखेंगे। उसके बाद हिस्ट्री है सी लैंग्वेज की और नेक्स्ट वन जो है डेवलपमेंट इन्वायरमेंट है। तो सॉफ्टवेयर कैटेगरीज़ में हमारे पास जो दो मेन कैटेगरीज दी गई हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, इनको हम डिटेल से साथ देखेंगे और इनके डिफरेंट एग्जांपल्स भी देखेंगे इस लेक्चर के अंदर कि कौन से सॉफ्टवेयर किस कैटेगरी में आते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन से होते हैं और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन से होते हैं। नेक्स्ट, उसने एक पिक्टोरियल फॉर्म के अंदर इन सॉफ्टवेयर को कैटेगराइज किया हुआ है। हम पहले इनकी डेफिनेशंस और इनको अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि कौन सा सॉफ्टवेयर किस कैटेगरी में आता है, फिर हम बाद में इसको देखेंगे। अभी हम इसको डिस्कस नहीं करते क्योंकि नीचे उसने थ्योरी की फॉर्म में डिटेल डिस्क्रिप्शन दी हुई है सॉफ्टवेयर की कैटेगरीज के अकॉर्डिंग। सबसे पहले हमारे पास सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन से होते हैं, इसमें यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है the system software control the computer, जो कंप्यूटर को कंट्रोल कर रहे होते हैं, या इसको हम फर्दर उसने डिफाइन किया हुआ है it communicates with computer hardware. ठीक है, हमारे कंप्यूटर के अंदर जो है वो हार्डवेयर होता है। हमारा कंप्यूटर जो लैपटॉप जो कंप्यूटर बेसिकली खुद जो है फिजिकली जो हमें अपीयरेंस इसकी नज़र आ रही होती है वो एक हार्डवेयर है। हार्डवेयर में हमारे पास इसके अंदर प्रोसेसर होता है, रैम, इसके अलावा और हमारे पास अगर इसमें देखा जाए तो डिस्क ड्राइव भी हो सकती है, सीडी ड्राइव होती है, या इसके अंदर और जिस तरह मॉडेम होती है, ठीक है, जो हम नेटवर्किंग के लिए यूज़ कर रहे होते हैं। इसी तरह और बहुत सारे इसके अंदर छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं जिनसे मिलके ये बनता है। जैसे यहाँ पे कुछ मेंशन है कि हमारे पास कीबोर्ड भी होता है, माउस, मॉडेम, साउंड कार्ड, ये सारी चीज़ें हैं। इस तरह वीडियो कार्ड भी होता है ग्राफिक्स के लिए जो हम यूज़ कर रहे होते हैं। ये सारी चीज़ें कंप्यूटर या के हार्डवेयर होता है या लैपटॉप का हार्डवेयर होता है, उसके साथ जो चीज़ कम्युनिकेट डायरेक्ट कम्युनिकेट करती है, कम्युनिकेट तो हम भी कर रहे होते हैं लेकिन हम इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं। या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात की जाए वो भी इन्हीं रिसोर्सेज और इन्हीं जो पार्ट्स हैं उनको यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं होती उनकी, इसके साथ इंटरेक्शन या कम्युनिकेशन होती है वो थ्रू सिस्टम सॉफ्टवेयर होती है। तो नेक्स्ट क्या है जी, इसके अंदर उसने तीन कैटेगरीज इसकी डिवाइड कर दी हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर की, जिसको आपके लिए समझना भी आसान हो जाएगा। इसकी तीन सब कैटेगरीज कौन सी हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम है, डिवाइस ड्राइवर्स हैं और यूटिलिटीज़ हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम, ये आप लोग कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं, इसके ऊपर हम जो विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं वो उसको ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। इसी तरह आप स्टूडेंट्स को शायद पता हो कि ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ के अलावा और भी अवेलेबल हैं हमारे लैपटॉप या कंप्यूटर के लिए। वो कौन से हैं, यूनिक्स, लिनक्स अवेलेबल हैं। इसके अलावा और भी कैटेगरीज कुछ हैं, जिस तरह गूगल ने भी अपना ऑपरेटिंग सिस्टम अपनी डिवाइसेस के लिए बनाया हुआ है, या मैक का ऑपरेटिंग सिस्टम, जिन जिस तरह उनके आईफोन का ऑपरेटिंग सिस्टम मोबाइल के लिए है, इसी तरह उनके लैपटॉप डिवाइस के लिए भी मैक ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद है।
ये डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम हम इंस्टॉल करते हैं, ये हमारे कंप्यूटर की बेसिक नीड है। अगर हम ये इंस्टॉल नहीं करेंगे तो हम अपने कंप्यूटर को यूज़ ही नहीं कर सकते, चला ही नहीं सकते। ये उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो डिवाइस ड्राइवर है। डिवाइस ड्राइवर्स क्या होते हैं, वो हम देखते हैं कि जैसे ही हम कंप्यूटर के साथ डिफरेंट इक्विपमेंट या उसके पार्ट्स जो अटैच होते हैं वो, या उसके अलावा हम एक्सटर्नल पेरिफेरल डिवाइसेस लाइक हम इसके साथ स्कैनर अटैच करते हैं, प्रिंटर या कोई और ऐसी डिवाइस अटैच करते हैं, उसके साथ कम्युनिकेट करने के लिए हमें डिवाइस ड्राइवर्स की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट यूटिलिटीज़ हैं। यूटिलिटीज़ जो हैं ये भी बेसिकली हमारे सिस्टम के साथ ही डायरेक्ट कम्युनिकेट कर रही होती हैं। इसकी एग्जांपल्स के साथ मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑपरेटिंग सिस्टम था, इसका मैंने बता दिया है ये होते क्या हैं। ये विंडोज़ जो हैं हम इसको कह सकते हैं, या आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम यूनिक्स लिनक्स है, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये करते क्या है, manage all the other programs in a computer. ये बेसिकली हमारा जो हार्डवेयर है ना उसको उन्होंने मैनेज करना होता है। जैसे समझिए कि मैनेजर है उनके, उन्होंने उसका तमाम रिसोर्सेज को यूज़ करना होता है डायरेक्ट कम्युनिकेट करके उनके साथ। लाइक आप एक कंप्यूटर को यूज़ कर रहे हैं तो आप उसमें मल्टी टास्किंग कर रहे होते हैं, डिफरेंट चीज़ें यूज़ कर रहे होते हैं एट ए टाइम में। तो उन सब चीज़ों को मैनेज करना, किस को क्या रिसोर्सेज देने हैं या कम्युनिकेशन उनकी किस तरह हार्डवेयर के साथ उस चीज़ की होनी है। सपोज़ कि आपने एक प्रोग्राम लाइक एग्जांपल लेता हूँ मैं आपको कि हम एक मीडिया प्लेयर ओपन करते हैं। मीडिया प्लेयर में क्या है जी, हमने एक वीडियो चला दी है, तो आप वीडियो चली है तो उसने लैपटॉप या कंप्यूटर के डिफरेंट जो पार्ट्स हैं उसके साथ कम्युनिकेट या उसके यूज़ करना है कैसे, साउंड कार्ड को यूज़ करेगा आपको वॉइस देने के लिए। इसी तरह वीडियो ग्राफिक्स कार्ड यूज़ होंगे या उसकी एलईडी यूज़ होगी उसके डिस्प्ले के लिए या ग्राफिक्स कार्ड उसके रेजोल्यूशन के लिए। तो वो चीज़ें जो हैं वो डायरेक्टली कम्युनिकेट, जो जो प्लेयर है आपका जो भी है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आएगा, वो डायरेक्ट कम्युनिकेट नहीं कर रहा होता, उसको इसी ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू उनके साथ यूज़ करवाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे इसकी बेसिक जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो क्या हैं, रिसोर्स एलोकेशन है, रिसोर्सेज यही है, मेमोरी हो गई या बाकी जो हमारे पास इसके जितने भी इसके अंदर इक्विपमेंट होते हैं या इसके पार्ट्स होते हैं उसको यूज़ करना, ठीक है। मेन मेमोरी भी होती है जो कि हमारी इसकी रैम कहलाती है, सेकेंडरी मेमोरी, हार्ड ड्राइव होती है, उन दोनों को यूज़ कर रहे होते हैं, या बाकी जितने भी पार्ट्स हैं उनको यूज़ करना, उसके रिसोर्स की एलोकेशन करनी कि किस पर आप अगर आप चार पांच प्रोग्राम पैरेलल चला रहे हैं, जिस तरह मेरे पास यहाँ पे देखें कि ये प्रोग्राम ओपन है, कि ये ब्राउज़र भी है, यहाँ पे ये स्क्रीन रिकॉर्डर चल रहा है, तो ये सारी चीज़ें यूज़ हो रही हैं एट ए टाइम। तो ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम ही मैनेज कर रहा है कि किसको कितनी मेमोरी देनी है, कितनी एलोकेशन करनी है रिसोर्सेज की। तो नेक्स्ट शेड्यूलिंग होती है, शेड्यूलिंग भी इसी कैटेगरी में आती है। कोई प्रोसेस आपके चल रहे हैं, मल्टी प्रोसेस आपके एट ए टाइम चल रहे होते हैं, उन सबको मैनेज करना होता है कि किसको कितनी स्पेस किस तरह शेड्यूल करना है। इनपुट आउटपुट है, ये भी मैंने आपको बताया, इस तरह ये आपके आउटपुट के लिए डिस्प्ले स्क्रीन यूज़ हो रही है, या इनपुट आप डाटा कर रहे हैं, या आपको इंस्ट्रक्शन, जिस तरह ये माउस इनपुट डिवाइस है, मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, इसको उसमें मैनेज करना होता है और डाटा मैनेजमेंट करनी होती है।
डेफिनेशन यहाँ पे उसकी दी हुई है, आप रीड आउट कर सकते हैं, एक्सप्लेन मैंने आपको कर दिया। Operating system the software responsible for controlling the allocation and usage of hardware resources such as memory, central processing unit, CPU, disk space, peripheral devices, ठीक है। तो यही चीज़ें जो हैं मतलब कि मैंने ऑलरेडी डिस्कस की हैं। The operating system is the foundation on with application, ठीक है, such as word processing, spreadsheet programs and built in Microsoft. ये सारी चीज़ें मैंने बताई हैं कि उसके लिए ये हमारी फाउंडेशन होती है ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके ऊपर हम अपनी ये वर्ड प्रोसेसर, स्प्रेडशीट या जो भी हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर चलाएंगे ये उसकी बेस के ऊपर हम चलाते हैं। अगर ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं होगा तो हम ये कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इस पर यूज़ नहीं कर सकते। नेक्स्ट डिवाइस ड्राइवर्स हैं, ये मैंने बता दिया। जब हम विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं तो बहुत ज़्यादा जो हमारे इसमें मतलब कि डिवाइस ड्राइवर्स हैं वो ऑटो इंस्टॉल हो जाते हैं। कैसे इंस्टॉल होते हैं? हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम में मौजूद होते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ। यहाँ हम राइट क्लिक करते हैं इसके ऊपर और यहाँ प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे आप दिस पीसी के बाद, और यहाँ पर डिवाइस मैनेजर हम ओपन करेंगे, डिवाइसेस। जब आप कभी भी न्यू विंडो अपने सिस्टम में इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ये डिवाइस मैनेजर की जो जितनी भी डिवाइस है उनका स्टेटस शो हो रहा होता है और यहाँ पे कुछ के ऊपर येलो साइन आ रहा होता है। वो बेसिकली उन डिवाइसेस के जो ड्राइवर्स हैं वो इंस्टॉल नहीं होते आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू, आपको उन्हें इंडिविजुअली बाद में इंस्टॉल करना पड़ता है। और बहुत सारे सॉफ्टवेयर ड्राइवर्स जो हैं सॉरी वो ऑटो इंस्टॉल हो जाते हैं आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से। जैसे कि आपका कीबोर्ड का है, माउस का है, या आपकी ग्राफिक्स के किसी हद तक जो इसका बिल्ट इन ग्राफिक कार्ड होता है उसके ड्राइवर इंस्टॉल हो जाते हैं, प्रोसेसर का है या साउंड का है, वो अगर वो इंस्टॉल ही ना हो तो आप फिर इसको यूज़ ही नहीं कर सकते कंप्यूटर को। जो इसके अंदर एक कंप्यूटर या लैपटॉप के जो नेसेसरी इक्विपमेंट या इसके पार्ट्स होते हैं उनके ड्राइवर विंडो के साथ मौजूद होते हैं, वो इसको इंस्टॉल कर देता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके ड्राइवर्स इंस्टॉल नहीं होते या हम बाद में इसमें पेरिफेरल डिवाइसेस को ऐड कर रहे हैं तो उनके ड्राइवर्स फिर हमें खुद करने पड़ते हैं। यहाँ पे जैसे उसने एग्जांपल्स दी हुई है कि communicate between the devices and the computer, ये जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, इसके अंदर क्या है, ये मॉनिटर है, कीबोर्ड है, माउस है, ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। इनके डिवाइस ड्राइवर जो हैं वो आई थिंक ऑलरेडी इंस्टॉल होते हैं, लेकिन हमें करने किन के पड़ते हैं। जिस तरह हम साउंड कार्ड आपका होता है उसके करने पड़ते हैं, मॉडेम है, या जिस तरह मैंने एग्जांपल दी थी स्कैनर है, प्रिंटर है, या आप ऐसा कोई मोबाइल डिवाइस कनेक्ट करें जिसके लिए भी हमें मोस्टली ड्राइवर्स इंस्टॉल करने पड़ जाते हैं। लेकिन विंडोज़ टेन जो अभी हम लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं इसमें ऑलमोस्ट 99% आपके ड्राइवर्स इंस्टॉल हो जाते हैं। हमें कुछ अपडेट करने पड़ते हैं लेकिन मोस्टली इंस्टॉल हो जाते हैं। लेकिन अगर आप पुराने किसी ने अगर कंप्यूटर यूज़ किए हुए हों विंडो एक्सपी पे या सेवन पे, तो वहाँ पे तकरीबन हमें बहुत सारे सॉफ्टवेयर जो थे सॉरी ड्राइवर्स थे वो खुद इंस्टॉल करने पड़ते थे। नेक्स्ट यूटिलिटी ड्राइवर्स हैं, जो सॉफ्टवेयर हैं, सॉरी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, जिस तरह हम देखते हैं कि हम यूज़ कर रहे होते हैं, जिस तरह के एग्जांपल यहाँ पे दी हुई है डिस्क फ्रेगमेंटेशन। आपने कभी ऐसा सॉफ्टवेयर यूज़ किया होगा जो कि आपकी डिस्क की पार्टीशंस को दोबारा से रीबिल्ड कर देता है, ये भी उस कैटेगरी में आता है। या हम कंप्रेशन के लिए यूज़ कर रहे होते हैं, डाटा कंप्रेस कर रहे होते हैं, ये भी बेसिकली आपके डाटा और आपकी हार्ड ड्राइव के साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट कर रहा होता है। इस तरह के यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की काफ़ी जो है चीज़ें हम यूज़ कर रहे होते हैं। या जिस तरह हमने एक यूज़ करते हैं सी क्लीनर, अगर आपने किसी ने यूज़ किया हो, वो भी एक किस्म का यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है। तो ये हम यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन हमें इनका पता नहीं होता कि ये किस कैटेगरी में आते हैं, ये थोड़े से एम्बिगुअस हैं हमारे जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। नेक्स्ट वन है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ये क्लियरली पता होगा आप लोगों को, जितने भी सॉफ्टवेयर हम एंड यूज़र यूज़ कर रहे होते हैं मोस्टली जिसकी हमें ज़रूरत होती है, वो सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं। इसकी एग्जांपल्स मैं आपको बता देता हूँ। आप अभी हमने ये फॉक्सेट रीडर ओपन किया हुआ है, ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। हम M S Word, Excel, PowerPoint, ठीक है, या आपको मीडिया प्लेयर ओपन कर रहे हैं, या इसके अलावा आप ब्राउज़र ओपन कर रहे हैं कोई भी वेबसाइट ओपन करने के लिए, सारे क्या हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल भी दी गई है कि अकाउंटिंग के लिए सॉफ्टवेयर होते हैं, payroll, inventory system, guided system for planes, ये जितने भी, इसकी एक और मैं क्लियर एग्जांपल आपको दे देता हूँ। जितने भी ये सॉफ्टवेयर होते हैं ये कंप्यूटर को चलाने के लिए ज़रूरी नहीं होते, ये यूज़र की रिक्वायरमेंट होती है। वो कोई काम करना चाहता है तो वो कहता है मुझे एक ऐसी चीज़ बना दें जो कंप्यूटर में इंस्टॉल करूँ और उसके साथ मैं ये काम कर लूँ। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो होते हैं जो यूज़र की रिक्वायरमेंट पे बनाए जाते हैं, और सिस्टम सॉफ्टवेयर वो होते हैं जो सिस्टम की रिक्वायरमेंट है, सिस्टम उसके बगैर नहीं चलेगा, नहीं ऑपरेट होगा। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर अगर ना भी इंस्टॉल हो वो कोई मसला नहीं, क्योंकि हर जो यूज़र होता है वो अपनी मर्ज़ी से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहा होता है। जिस तरह आपको एम एस वर्ड की ज़रूरत है आप करेंगे, एक यूज़र है जिसको ज़रूरत नहीं है वो नहीं करेगा, उसका इम्पैक्ट उसके लैपटॉप या कंप्यूटर पर नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसी तरह हम जो यूज़र्स होते हैं एंड यूज़र, हम बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे होते हैं, ये तकरीबन सारे ही हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं इसके अंदर। जी, सॉफ्टवेयर की कैटेगरीज हमने डिस्कस कर ली। अब नेक्स्ट आ जाती है history of C language. C language की हिस्ट्री है, ये थ्योरी है, इसमें कोई ज़्यादा डिस्कस करने वाली बात नहीं है, आप इसको खुद भी रीड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि लेट सिक्सटीज़ और अर्ली सेवेंटीज़ के अंदर बेल लेबोरेटरीज थी, उसके अंदर ये दो लैंग्वेजेस पहले उन्होंने जो इन्वेंट की थी, बी सी पी एल और बी। देन इसी के ऊपर जो है, इसी की बेस के ऊपर उन्होंने फिर आगे जो था सी लैंग्वेज बनी थी, इसलिए इन दोनों का जिक्र किया जा रहा है। और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इन्हीं में बनाए जाते थे, ठीक है। यहाँ पे जिस तरह लिखा हुआ है कि ये बी लैंग्वेज जो थी ये यूज़ की जाती थी यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम जो था ये बेल लेबोरेटरीज़ में बना था, तो वहाँ पे इसको यूज़ किया गया था। नेक्स्ट ये सी लैंग्वेज जो है ये किसने ईजाद की, डेनिस रिची इसका नेम है जिसने सी लैंग्वेज को इन्वेंट किया था। और इसके अंदर फीचर्स कौन से मौजूद हैं, बी सी पी एल और बी लैंग्वेज, इसका ऊपर जिक्र किया, इन दोनों के फीचर्स को उन्होंने यूज़ करते हुए इस लैंग्वेज को, जो सी लैंग्वेज है इसको उन्होंने इन्वेंट किया था और ईजाद किया था। अब यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम जो है अब किस में बनाए जा रहे हैं, ये सी लैंग्वेज के अंदर ही बनाए जाते हैं। और एक और चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सी लैंग्वेज का जो कंपाइलर है वो भी सी लैंग्वेज में ही बना हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि the C language is so powerful that the compiler of C language and other various operating system are written in C language. Operating system जिस तरह हम अभी लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे यूज़ कर रहे हैं, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम या और ऑपरेटिंग सिस्टम जिस तरह आपके पास अवेलेबल होते हैं, वो वो भी सी लैंग्वेज में बनाए गए हैं। ये इतनी पावरफुल लैंग्वेज है।
ठीक है, इसी तरह नेक्स्ट जो है वो उन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ये हिस्ट्री है, आप इसको रीड कर सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ डिस्कस करने वाला नहीं है और ना ही कोई इतना इंपॉर्टेंट है जो कि आपके कंसेप्ट जिससे मतलब कि ज़रूरी हैं लेना उससे। और नेक्स्ट वन जो है हमारे पास टूल्स हैं जो कि एक प्रोग्रामर को जिनकी ज़रूरत होती है, ये आपके समझने के लिए ज़रूरी हैं, तो इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। देखते हैं कि यहाँ पे हमारे पास कौन कौन से टूल्स दिए गए हैं जब आपने एक प्रोग्राम लिखना हो। सबसे पहले एडिटर है। एडिटर जो है वो हमारा जिसमें हम टेक्स्ट लिख सकें अपना, वो एडिटर कहलाता है। हम प्रोग्रामिंग के लिए जो यूज़ कर रहे होते हैं एडिटर, वो हम उसमें अपना कोड लिखना चाहते हैं, इस वजह से हम उस एडिटर को यूज़ करते हैं। Tools for writing the code of a program, simple इसकी डेफिनेशन है। ठीक है, इसके अंदर ये सारी इसने डिटेल दी हुई है कि हम उसको किस तरह यूज़ करते हैं या उसमें क्या क्या फीचर्स होने चाहिए। तो इसके लिए हमारे पास आजकल जो होता है वो ये है कि जितने भी इसके टूल्स हैं ना, वो सारे आजकल मिक्स अप मतलब कि कंबाइंड हमारे पास अवेलेबल होते हैं। हम इनको सेपरेट यूज़ नहीं कर रहे होते, तो इसलिए आपको इनकी ज़्यादा समझ नहीं आएगी कि ये एडिटर अलग से किस तरह होता है, कंपाइलर, इंटरप्रेटर या ये डीबगर और लिंकर और लोडर, ये सारे इकट्ठे एक सिंगल टूल के अंदर होते हैं जिसको आजकल हम आईडीई कहते हैं, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट। लेकिन यहाँ पे उसने इंडिविजुअली वन बाई वन सबको दिया हुआ है, तो इसलिए बता देता हूँ कि एडिटर के अंदर जस्ट हम कोड लिखेंगे। जिस तरह सिंपल नोट पैड है आपके पास, आप ये नोट पैड यहाँ पे ओपन करें, ये नोट पैड या नोट पैड प्लस प्लस, ये टेक्स्ट एडिटर कहलाएगा। ठीक है, इसके अंदर आप अपना कोड लिख सकते हैं। आप इस नोट पैड को भी आप लोग यूज़ करते होंगे, या आपने अगर ये नोट पैड प्लस प्लस भी यूज़ किया हुआ है तो ये आपके लिए क्या है, ये टेक्स्ट एडिटर है। ठीक है, यहाँ पे हम अपना कोड लिख सकते हैं, ये उसकी एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है हमारे पास compiler and interpreter. In compiler interpreter क्या होते हैं, कोड लिख लिया, अब हमने उसको कंपाइल करना है। कंपाइल करने का मतलब ये है कि हमने उसको ट्रांसलेट करना है। इंग्लिश लैंग्वेज में हम लिख रहे होते हैं, ठीक है, हमारी जो भी कमांड्स होती हैं चाहे वो किसी भी लैंग्वेज में हो, लेकिन उसकी लैंग्वेज इंग्लिश है। इंग्लिश को डायरेक्टली कंप्यूटर नहीं समझेगा, उसको उसके मशीन लैंग्वेज या मशीन कोड में उसको कन्वर्ट करना पड़ता है। ठीक है, as we write the code in English language, और कंप्यूटर क्या अंडरस्टैंड करता है, वो सिर्फ जीरोज़ एंड वंस अंडरस्टैंड करता है। तो हमें इसको ट्रांसलेट करने की ज़रूरत पड़ती है कोड को, किस में, मशीन कोड में या मशीन लैंग्वेज में। तो इसके लिए हमें दो तरह के ट्रांसलेटर्स अवेलेबल हैं। सबसे पहले हमारे पास इंटरप्रेटर हैं और सेकंड नंबर पे कंपाइलर्स हैं। इन दोनों की फंक्शनैलिटीज़ किस तरह डिफरेंट है ये हम देखते हैं कि जो इंटरप्रेटर होता है वो लाइन बाय लाइन जो है क्या करेगा, कोड को ट्रांसलेट करेगा। एक लाइन, जिस तरह हमने सपोज कि ये कोड लिखा है, एक लाइन, ये दूसरी लाइन, उसने पहले एक लाइन को ट्रांसलेट करना है, फिर दूसरी को, फिर तीसरी को, एंड सो ऑन। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास जो कंपाइलर होता है, ये इंटरप्रेटर था जिसने लाइन बाय लाइन करना है। कंपाइलर ने क्या करना है, उसने मुकम्मल प्रोग्राम, जिस तरह यहाँ पे लिखा हुआ है कि whole program and translate into machine language completely, उसने अगर 10 लाइन का कोड है, 20 का है, 30 का, उसने इकट्ठा ही सबको कंपाइल करना है और उसका आउटपुट जनरेट करना है। और इंटरप्रेटर ने क्या करना है, एक एक लाइन करके उसको वो कंपाइल करता जाएगा और उसको ट्रांसलेट करता जाएगा।
इसके अंदर डिफरेंस इनमें दोनों में क्या है कि कंपाइलर जो है वो compiler will stop translation it if find an error. अगर कहीं पे एरर आ जाता है कोड में तो कंपाइलर वहाँ पे ट्रांसलेशन को रोक देता है और उसकी एग्जीक्यूशन की जो फाइल, एग्जीक्यूटेबल फाइल जिसको हम एग्जी फाइल कहते हैं, या उसका मशीन कोड जो है वो वो जनरेट नहीं करता। क्यों? क्योंकि एरर आ गया और उसने वहीं पे काम रोक दिया। इंटरप्रेटर क्या करता है? Execute all the lines before error and will stop at the stop at the line which contains the error. जिस लाइन पे एरर आएगा वहां पे जाकर रुकेगा, उससे पहले वाला वो सारा ट्रांसलेट कर चुका होगा। तो वो कहता है so compiler need syntactically correct program to produce an executable code. आपका कोड जब तक करेक्ट नहीं होगा सिंटैक्स के लिहाज से तब तक कंपाइलर क्या करेगा, एग्जीक्यूटेबल फाइल आपकी या एग्जी एग्जी फाइल जो वो जनरेट करके नहीं देगा। अगर अभी आपने सी लैंग्वेज में कभी कोड लिखा हो इससे पहले तो आपकी एग्जी फाइल जनरेट ही तब होती है जब आपका प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल हो जाता है। लेकिन इंटरप्रेटर में ऐसा नहीं होता, वो जितना कोड ठीक हो उसके लिहाज से उतना उसको ट्रांसलेट करके एग्जी फाइल को वो जनरेट कर देता है। जी नेक्स्ट डीबगर। डीबगर क्या होता है? डीबगर का असल काम ये होता है कि आपके प्रोग्राम के अंदर जो एरर्स हैं वो उनको आइडेंटिफाई करेगा। एरर्स कौन से? Syntax error. लॉजिकल एरर कभी भी आपका कंपाइलर आपको डिटेक्ट करके नहीं देगा। ये मैंने पहले भी जिक्र किया था कि दो तरह के हमारे मेन एरर्स होते हैं, logical and syntax error. Third one run time error होते हैं, वो बहुत कम अकर होते हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे किसी टाइम पे। सिंटैक्स एरर क्या होता है? ऐसा एरर जहाँ पे हम किसी भी लैंग्वेज का रूल्स या ग्रामर या जिसको हम सिंटैक्स कहते हैं उसको फॉलो ना करें। जिस तरह हमने कल एक एग्जाम्पल प्रीवियस कोड में लेक्चर में देखा था कि उसने कहा था कि कंप्यूटर जो है स्टूपिड है। स्टूपिड क्यों है? इसी वजह से कि एक चीज़ जिस वे में हमने करनी है उसको बतानी है कि व्हाट इज़ टाइम, तो हमने व्हाट इज़ टाइम ही लिखना है, हम ओनली टाइम नहीं लिख सकते, ठीक है। व्हाट टाइम या उसको थोड़ा सा इधर उधर करेंगे। तो इसी तरह जब जो प्रोग्राम हमने लिखना है जहाँ पे हमने कॉमा लगाना है, डॉट लगाना है, जो कीवर्ड यूज़ करना है, जो करना है, ब्रैकेट लगानी है, वो हम हंड्रेड परसेंट उसको फॉलो करेंगे तो वो प्रोग्राम आपका चलेगा। अदरवाइज उसमें एरर आएगा और एरर क्या होगा, उसमें बग्स कहलाते हैं और उसको डीबग करना डीबगिंग कहलाता है, उसको रिमूव करना। तो ये बेसिकली जस्ट लॉजिकल एरर्स को, सॉरी सिंटैक्स एरर होगा। यहाँ पे इसने ये गलत लिखा हुआ है, लॉजिकल एरर्स को करेक्ट नहीं करता। ये आपके हैंडआउट्स में भी मिस्टेक है, इसको आप किसी भी और वेबसाइट या गूगल या कहीं पे भी जाके सर्च कर सकते हैं। ये इसने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की हुई है आप स्टूडेंट्स को जो उसने कंटेंट प्रोवाइड किया है। लॉजिकल एरर्स कभी भी डीबगर फाइंड नहीं करता, वो सिंटैक्स एरर फाइंड करता है और उसने यहाँ पे लॉजिकल वर्ड यूज़ कर दिया। मैं खुद देख के हैरान हो रहा हूँ कि यहाँ पे लॉजिकल का वर्ड क्यों उसने लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि कंपाइलर आपके लॉजिक तो नहीं जानता। चलिए नेक्स्ट टॉपिक में हम जब लॉजिकल एरर पढ़ेंगे तो वहाँ पे मैं बताऊँगा।
तो ये स्टूडेंट ये डिबगर का काम होता है कि आपके प्रोग्राम के अंदर जहाँ से भी आपने प्रोग्राम में कोई भी सिंटैक्स को फॉलो नहीं किया वो वहाँ पे वो एरर जनरेट करेगा और आपको उसका मैसेज डिस्प्ले करवा देगा। जिस तरह अगर आपने कभी प्रोग्राम लिखा हो तो नीचे एरर आ जाता है या रेड लाइन प्रोग्राम में आ जाती है, ये वही डीबगिंग हो रही होती है। नेक्स्ट है लिंकर। लिंकर क्या होता है? ये आपकी लाइब्रेरी फाइल, हेडर फाइल्स या उसकी इसमें चीज़ें होती हैं जिसको हम रूटीन्स कहते हैं, वो अभी आप यूज़ नहीं कर रहे इसलिए आपको समझ नहीं आएगी। आप सिंपली ये समझ लें कि आप लाइब्रेरी फाइल्स और फंक्शंस जो हैं उनको आपस में इंटरलिंक करता है। हम ऐसी चीज़ें जिस तरह हमने एक प्रोग्राम लिखा होगा स्टार्ट में ही, तो हमने लिखा होगा आईओ स्ट्रीम, ये आपकी एक लाइब्रेरी फाइल है इनपुट आउटपुट की, जिसमें ऐसी डेफिनेशंस उन फंक्शंस की, उन कीवर्ड्स की मौजूद है जिसको हम सिंपल इनपुट आउटपुट के लिए अगर प्रोग्राम लिख रहे हो बिल्कुल बेसिक, उसके अंदर सी आउट सी इन या कोई कोई भी हम प्रोग्राम लिखे उसके लिए हम यूज़ कर रहे होते हैं। तो ये उस लाइब्रेरी फाइल को आपके प्रोग्राम के साथ जो इंटरलिंक करता है या उसके साथ कनेक्ट करता है, उसकी लिंकिंग करता है, ये चीज़ लिंकर कर रहा होता है। Include all those routines and functions which are using in our program. ये उसने बेसिकली देखना होता है कि आपके प्रोग्राम के अंदर कौन से फंक्शंस, कौन सी रूटीन्स यूज़ हो रही हैं, उसके अकॉर्डिंगली जो आपने लाइब्रेरी फाइल्स ऊपर हेडिंग में या हेडर को में ऐड की होती है तो उसने उसके साथ उस चीज़ को लोड कर सॉरी लिंक कर देना होता है आपके प्रोग्राम के साथ। नेक्स्ट वन है लोडर। लोडर क्या होता है? आपका प्रोग्राम डीबग लिखा गया, फिर आपने इसको कंपाइल किया, कंपाइल करने के बाद उसकी लिंकिंग हो गई उसकी लाइब्रेरी फाइल्स के साथ, हेडर फाइल्स के साथ। नेक्स्ट क्या करना है, उसकी एग्जी फाइल जनरेट हो जाएगी जैसे वो सक्सेसफुली कंपाइल और लिंकिंग हो जाएगी। तो उस एग्जी फाइल को हमने देखा होगा, जिस तरह अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, कोई भी अगर हमने यहाँ पे कोड लिखा हुआ है, ये मेरे पास डिफरेंट कोड सी प्लस प्लस में लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे ये हमारा कोड है, जब इसकी एग्जी फाइल, ये एग्जी फाइल इसकी जनरेट होती है जब हम इसको कंपाइल करते हैं, ये आपकी डिस्क के ऊपर ही सेव होती है, डिस्क जिसको हम हार्ड ड्राइव कहते हैं, ठीक है। इस फाइल को जब रैम के ऊपर लोड किया जाता है, क्योंकि आपको शायद ये पता हो या आपके नॉलेज में ना हो, मैं आपको चीज़ ये भी बताता हूँ कि जो भी आपकी चीज़ रन हो रही होती है, आपका कंप्यूटर जिस चीज़ को चला रहा होता है या वो आप उस पर वर्क कर रहे होते हैं, वो आपकी मेमोरी से, सेकेंडरी मेमोरी से मेन मेमोरी में लोड होती है। मेन मेमोरी कौन सी होती है? रैम। सेकेंडरी मेमोरी कौन सी होती है? आपकी हार्ड ड्राइव। तो आपका डाटा हार्ड ड्राइव से डायरेक्टली कभी भी ऑपरेट नहीं होता, उसको लोड किया जाता है मेमोरी पे। इसी प्रोसेस को लोडर जो है वो करता है कि प्रोग्राम आपका एग्जीक्यूट हुआ, यहाँ पे ये फाइल जनरेट होगी, इसने यहाँ से डायरेक्टली रन नहीं होना, ये पहले रैम के ऊपर लोड होगी और रैम से फिर आगे इसने एग्जीक्यूट होना होता है। तो आपके एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम को वो क्या कहता है कि वो सेव होता है आपके डिस्क के ऊपर, देन फिर आपने उसको लोड करना होता है मेमोरी के ऊपर। तो ये प्रोसेस जो है लोडर कर रहा होता है। Linker and loader are parts of the development environment.
ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि हमारे पास ये जितने भी टूल्स उसने वन बाय वन अलग अलग डिस्कस किए हैं, कहाँ से स्टार्ट किया था, एडिटर से, फिर कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर और नेक्स्ट डीबगर, उसके बाद लिंकर और लोडर, ये सारे के सारे उसने इंडिविजुअली डिस्कस किए हैं। अगर आप डेव सी प्लस प्लस यूज़ कर रहे हैं या आप करेंगे अब, तो ये जो है इसके अंदर सारी चीज़ें इकट्ठी मौजूद हैं। ये आपका I D E कहलाता है, कंपाइलर नहीं होता बेसिकली। ये ये देखें इसके अंदर ये टेक्स्ट एडिटर अवेलेबल है, यहाँ पे आप टेक्स्ट लिखेंगे, फिर आप प्रोग्राम को जब सेव करने के बाद कंपाइल करेंगे तो ये आपके प्रोग्राम को कंपाइल भी करेगा, उसकी डीबगिंग भी। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इंट एक्स, तो इसमें एक एरर है, यहाँ पे इसको पहले सेव कर लेते हैं। वो एरर जो है ये देखें उसकी डीबगिंग भी की, कंपाइलिंग, अभी इसने ये कंपाइलेशन स्टार्ट की है, अब उसकी वो डीबगिंग कर रहा है, डीबगिंग ये उसने किया, इसने एरर डिस्प्ले करवाया है और ये सिंटैक्स एरर है जिसको उसने फाइंड किया है। तो ये चीज़ें सारी एक ही के अंदर, अब जब हम इसको रन करूँगा, ये देखिए मैं यहाँ से इसको रन कर रहा हूँ तो ये उसकी लोडिंग भी खुद ब खुद कर रहा है, ठीक है। खुद ब खुद कैसे कर रहा है, ये उसके अंदर अवेलेबल है, ये लोडर मौजूद है इसके अंदर, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारे एक ही एप्लीकेशन के अंदर मौजूद हैं जिसको हम I D E कहते हैं। ये यहाँ एंड पे लास्ट जो हमारा लोडर के बाद ये टॉपिक उसने दिया हुआ है, इसमें एक पिक्टोरियल फॉर्म के अंदर ये सारा प्रोसेस उसने शो करवाया हुआ है। एडिटर है, प्रोसेसर है, कंपाइलर, लिंकर एंड लोडर, और ये फिर उसको डिस्क के ऊपर सेव करता है और देन ये मेन मेमोरी पे उसको लोड करता है। Load loader puts program in memory, ये आपकी जो मेन मेमोरी या मेमोरी की बात हो रही है ये आपकी रैम होती है, ठीक है। और यहाँ से आपका प्रोग्राम, और ये सारी चीज़ें किसके ऊपर हो रही होती हैं, ये डिस्क, डिस्क जिसको हम हार्ड ड्राइव या हार्ड डिस्क भी कहते हैं। एडिटर भी उस पर वर्क कर रहा होता है, प्रोसेसर भी, कंपाइलर भी, लिंकर भी, ये सारा कुछ यहीं पे हो जाता है। एग्जी फाइल जब जनरेट हो जाती है तो वो फिर लोडर उठा के डिस्क से कहाँ ले जाता है, आपकी रैम के ऊपर, और वो रैम से फिर रन हो रही होती है। सिर्फ यही प्रोग्राम नहीं, जितनी भी आपकी एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर जो कुछ भी आपके कंप्यूटर या लैपटॉप पे चल रहा है इस टाइम, वो सारे का सारा मेमोरी पे पहले लोड होता है। इसीलिए आपने देखा होगा जिस कंप्यूटर या लैपटॉप की मेमोरी, रैम जिसको हम कहते हैं मेन मेमोरी, वो ज़्यादा होती है, वो आपका एफिशिएंटली वर्क कर रहा होता है। उसकी वजह क्या है कि वहाँ पे ज़्यादा स्पेस अवेलेबल होती है और पैरेलल आप ज़्यादा प्रोग्राम कर सकते हैं या उसको ईजिली वो मैनेज कर सकते हैं। आपकी रैम अगर वन जी बी या टू जी बी होगी, आप उसको बेहतर तरीके से यूज़ नहीं कर सकते, उसकी वजह यही होती है। हालांकि आपके पास डिस्क जो है, हार्ड डिस्क जो है, वो अगर 500 हंड्रेड जी बी भी हो या वन टी बी की भी वन वन थाउजेंड जी बी या वन टी बी कह लें, इतनी भी हार्ड ड्राइव है और आपकी रैम जो है वो सिर्फ वन जी बी है या टू जी बी है, वो एफिशिएंटली वर्क नहीं कर रही होती। उसकी वजह यही होती है कि आपका प्रोग्राम हमेशा रैम पे जाता है और रैम से फिर आगे रन हो रहा होता है। तो जी स्टूडेंट्स, ये आज का आपका लेक्चर था जिसमें हमने कौन कौन से टॉपिक्स कवर किए। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमने सॉफ्टवेयर की कैटेगरीज को डिस्कस किया, उसके बाद हमने एप्लीकेशन और सिस्टम सॉफ्टवेयर को डिटेल से देखा। फिर हिस्ट्री हमने थोड़ा सा रीड आउट किया, बाकी ये हिस्ट्री आप खुद रीड आउट कर सकते हैं, कंटेंट दिया हुआ है इसमें। और फिर डेवलपमेंट इन्वायरमेंट को हमने देखा है, जिसको मैंने वन बाई वन एडिटर, फिर उसके बाद हमने देखा था कंपाइलर, कंपाइलर के बाद हमने डीबगर, फिर हमने लिंकर और लोडर। फिर मैंने एंड पे ये भी आपको बताया कि ये डेव जो हम यूज़ कर रहे होते हैं ये कंपाइलर नहीं है, ओनली कंपाइलर नहीं है, कंपाइलर इसके अंदर मौजूद है, ये बेसिकली आईडीई है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट, ठीक है। तो ये स्टूडेंट्स आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ आ गए होंगे। तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मैं हाज़िर होऊंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, कमेंट करें और अपने बाकी कॉलीग्स या फेलोज़ को भी लाजमी शेयर करें ताकि वो भी यहाँ से नॉलेज हासिल कर सकें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।